आज की स्मार्टफोन मार्केट में आपको दो तगड़े ब्रांड देखने को मिलते हैं जो कि यार एक के बाद एक धमाकेदार डिवाइस लेके आ रहे हैं। एक तरफ है मोटो, दूसरी तरफ आपको आईक्यू देखने को मिलेगा। आज की वीडियो में इन दोनों के बिटवीन में ना फुल टू कंपैरिजन आपको करके बताने वाला हूं Moto Edge 30 versus iQOO Z6 Pro के इन दोनों में से कौन बेटर आपको देखने को मिलता है। तो बिना टाइम गवाए वीडियो करते हैं शुरू। से पहले बस आपको करना है नीचे रेड वाले बटन को दबाना है और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी जरूर से करना है यार। सबसे पहले अगर बिल्ड की बात कर ली जाए तो मोटो की कहां यार पहले बिल्ड मोटी वाली रहती थी, लेकिन इस बार यार मोटो ने किलर बिल्ड निकाली है। एकदम लाइटेस्ट और एकदम स्लिमेस्ट फोन आपको 5G वाला देखने को मिलता है। और यहाँ पे ये जरूर है भी यार, वन हैंड आप इसको यूज कर सकते हो, इतना हल्का इतना पतला आपको देखने को मिलता है, बहुत ही सही चीज यहाँ पे देखने को मिलेगी। हालांकि बैक में मैं कहूंगा यार मोटो को थोड़ा सा ऑफ वर्क करना चाहिए। यहाँ पे जो बैक प्लास्टिक आपको डिजाइन देखने को मिलता है जरूर से थोड़ी सी मैट लेकिन शाइनी फिनिश के साथ आता है, तो इसमें आपको फिंगरप्रिंट्स स्मचेस जो है बहुत ही ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे और उस थोड़े से यूज के बाद ना वो जो प्रीमियम वाली अपील है वो बैक से दिखने में वो थोड़ी सी कम हो जाती है। ऑन the other hand अगर मैं आईक्यू की बात करूं, जरूर से आपको हाथ में वेट फील होगा एज कंपेयर टू मोटो, इतना हल्का नहीं है लेकिन तब भी यार नॉर्मल डिवाइस से आपको हल्का जरूर से देखने को मिलेगा। कुछ हद तक आप वन हैंड इसका यूज कर सकते हो। बाकी बैक से इसकी पर्सनली मुझे ये चीज अच्छी लगी, बैक में इसमें भी प्लास्टिक है लेकिन ये जो मैट फिनिश वाली प्लास्टिक देखने को मिलती है काफी अच्छा और काफी अच्छा इन हैंड फील के साथ ना काफी क्लियर लुक्स भी आपको यहाँ पे देती है। लुक वाइज तो मैं कहूंगा यहाँ पे यार आईक्यू मुझे थोड़ा सा यहाँ पर ज्यादा बेटर लगा है। मोटो अगर आप इन हैंड फील में लेके देखोगे ना जो प्रीमियम फील देता है उस मामले में मुझे यहाँ पे मोटो ज्यादा बेटर लगा है। हालांकि कवर लगा के मोटो की वो जो प्रीमियम फील है थोड़ी सी गायब हो जाती है, तो इस चक्कर में बस वो है ना कि बैक में थोड़ा और बेटर रहता ना, थोड़ी बिल्ड वगैरह और मजेदार यहाँ पे लगती। स्लिमेट्स तो जरूर से आपको देखने को मिलेगा। एक चीज और मैंने नोटिस करी कि मोटो के बटन्स काफी प्लास्टिक की काफी हल्के यहाँ पे फील वाले हैं। देखो ऐसे टक टक आवाज आ रही है, बहुत ही हल्के से मुझे ये लगे हैं, तो उस चक्कर में थोड़ा सा मैं कह सकता हूं कि यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा। बाकी दोनों में ही आपको 3.5 mm जैक नहीं देखने को मिलता है, दोनों में ही आपको SD कार्ड स्लॉट भी नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन आपको यहाँ पे यार मोटोरोला में डुअल स्पीकर देखने को मिल जाता है एंड क्या ही मस्त आपको डुअल स्पीकर देखने को मिलेंगे। डॉल्बी के साथ यार ट्यून्ड आपको ये देखने को मिलते हैं, एकदम लाउड और एकदम मजेदार हो जाते हैं। आईक्यू मैं कहता हूँ यार वहां पे उस चीज के मामले में मिस करता है सिंगल स्पीकर देके, हालांकि लाउड तो है लेकिन यार थोड़ा यार डुअल स्पीकर इस रेंज में ना मैं कहता हूं इंपॉर्टेंट होना ही चाहिए, तो वो एक अलग सा एक्सपीरियंस देता है। हालांकि यार आपको आईक्यू के अंदर जो हैप्टिक्स वगैरह है जब आप टाइपिंग वगैरह करो उसका इंप्लीमेंटेशन थोड़ा सा बेटर मोटो के कंपैरिजन में यहाँ पे किया हुआ है। और दोनों में ही आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा और मोटो ने इस बार देके काम तो काफी अच्छा किया है, दोनों का ही बहुत ही आराम से अनलॉक हो जाता है और बहुत ही इजीली वर्क करता है। हालांकि मोटो में एनिमेशन लॉक और अनलॉक का थोड़ा सा मैं कहूंगा और फ्लूइड और बेटर किया जा सकता है, थोड़ा सा अटकता टाइप का ऐसे यहाँ पे फील होता है। बाकी दोनों ही 5G स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाते हैं। मोटो में 13 5G के बैंड देखने को मिलेंगे, आईक्यू में आपको 7 5G के बैंड देखने को मिल जाते हैं। देखते हैं 5G आने के बाद कौन कितना बेटर यहाँ पर रहता है। बाकी 4G प्लस का कनेक्शन दोनों में ही आपको देखने को मिल जाएगा, तो वो भी एक बेटर चीज आपको यहाँ पर मिलती है। और मोटो के अंदर आपको एनएफसी का भी सपोर्ट देखने को मिलता है जो कि आपको आईक्यू में नहीं देखने को मिलेगा। और एक सबसे बड़ी चीज जो कि मुझे लगता है मोटो ने यहाँ पे काम किया है वो है डिस्प्ले। मोटोरोला में आपको 6.55 इंच की 10 बिट की पी ओलेड 144 हर्ट्ज की आपके रिफ्रेश रेट के साथ आने वाली डिस्प्ले मिलती है, जिसकी सबसे बड़ी चीज यही है ना कि इसके यार बेजल्स देखो, पंच होल के साथ इतने पतले बेजल्स आपको देखने को मिलते हैं, मतलब ये टोटली वर्थ it वाली डिस्प्ले रहती है। ऑन the other and अगर मैं आईक्यू की बात करूंगा तो आपको 6.44 इंच की नॉच वाली डिस्प्ले टाइप देखने को मिलती है, एमोलेड देखने को मिलेगी, उसके अलावा आपको इसके अंदर 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाएगी। लेकिन नॉच के साथ यार बेजल्स के कंपैरिजन देखो यार, मोटो में भाई कोई मुकाबला ही नहीं है यहाँ पे, इतनी मस्त डिस्प्ले स्पेसिफिकेशन के साथ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। अगर आउटडोर ब्राइटनेस की बात करूं तो मैं लिटरली आपको कह सकता हूं कि iQOO की डिस्प्ले मच ब्राइटर आपको देखने को मिलती है एज कंपेयर टू मोटो, लेकिन मोटो की भी यार डायरेक्ट सनलाइट में विजिबल हो जाती है। ऑन पेपर 500 निट दी हुई है, वो मुझे बिलीव नहीं हुआ क्योंकि उससे ज्यादा ही ब्राइट मुझे यहाँ पे लग रही है देखने में। लेकिन अगर मैं बात करूं यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी की, सबसे पहले तो यार मैं क्या बेजल्स वगैरह यार बहुत ही पतले यहाँ पे दिए हुए हैं, तो viewing experience of course much better आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। लेकिन अगर मैं वीडियो की बात करूं तो एक चीज जरूर से मैंने नोटिस करी है कि मोटो की डिस्प्ले यहाँ पे यार थोड़े रियल टू लाइफ वाले कलर ज्यादा दिखा रही है, वहीं पे iQOO की डिस्प्ले में आपको थोड़ा सा यार जो सैचुरेशन है ज्यादा देखने को मिलेगा, थोड़ी सी पॉपी कलर्स वहां पे निकल के आते हैं। दोनों के व्यूइंग एंगल काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं और डिस्प्ले क्वालिटी भी दोनों में ही काफी अच्छी मिलती है, डिटेल्स वगैरह भी दोनों में काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी। लेकिन मोटो की डिस्प्ले यहां पे मैं कहूंगा बहुत ही मस्त देखने को मिलती है। iQOO की प्राइसिंग के हिसाब से अगर आप देखो ना 6000 के डिफरेंस में, तो वहां पे तो आपको जरूर से ठीक देखने को मिलेगी। लेकिन मोटो ने काम बहुत ही सही यहाँ पे डिस्प्ले डिपार्टमेंट में कहूंगा करा तो जरूर से। हालांकि गोरिल्ला ग्लास 5 देना चाहिए था यार, ये थ्री तीस हजार में थोड़ा सा अजीब सा लगता है मुझे, लेकिन चलो डिस्प्ले आपको अच्छी यहाँ पे मिल जाएगी। हालांकि एक बग मैंने नोटिस किया है मोटो के डिस्प्ले में कि अगर आप 4K में एचडीआर में वीडियो प्ले करते हो यूट्यूब में तो ऑटोमेटिकली 480p में शिफ्ट हो जाती है, तो वहां पे थोड़ा सा बग आपको वो देखने के लिए मिलेगा। लेकिन अगर आगे बात करी जाए जो कि है प्रोसेसर, दोनों में ही स्नैपड्रैगन का देखने को मिलता है। एक तरफ iQOO में 778G देखने को मिलेगा, वहीं पे आपको मोटो में 778G प्लस देखने को मिलेगा। थोड़ा सा ओवरक्लॉक्ड वर्जन मैं कहूंगा यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। बहुत ज्यादा मेजर डिफरेंस मुझे यहाँ पे महसूस डे टू डे यूजेस में तो नहीं हुआ है। हालांकि अगर मैं स्कोर्स वगैरह भी दिखाऊंगा ना, वो भी देखोगे एकदम पास पास आपको देखने को मिलता है, चाहे एंटुतु हो, गीक बेंच हो। हालांकि सीपीयू थ्रॉटलिंग में यहाँ पे मोटो काफी पुअर परफॉर्म कर रहा है, iQOO काफी बेटर यहाँ पे परफॉर्म कर रहा है, ये चीज थोड़ी सी नोटिस हुई है। हालांकि डे टू डे यूजेस की ऑप्टिमाइजेशन दोनों में ही काफी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। दोनों में ऐप ओपनिंग में भी दिखाऊंगा ना, दोनों एकदम पास पास आपको देखने को मिलेंगे, इतना ज्यादा कोई डिफरेंस आपको नहीं देखने को मिलता है। क्विकली दोनों में स्विच हो सकते हो दोनों के बिटवीन में, और ऐप ओपनिंग क्लोजिंग भी काफी अच्छी रहती है। स्क्रॉलिंग भी ट्विटर में आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी। एक चीज इतना मैं कह सकता हूं कि यार मोटो में यहाँ पे यूआई का ऑप्टिमाइजेशन बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलेगा, उसके अलावा iQOO में भी आपको अच्छा देखने के लिए मिल जाता है। दोनों में डे टू डे यूज में आपको इतना फर्क नहीं आएगा। हालांकि अगर मैं गेमिंग की बात करूंगा तो थोड़ी सी चीजें यहाँ पे जरूर से बदल जाती हैं। दोनों में ही आप एक्सट्रीम सेटिंग में बीजीएमआई जरूर से खेल सकते हो, दोनों का जायरोस्कोप भी काफी अच्छा देखने को मिलता है। लेकिन अभी थोड़ा सा गेम प्ले के दौरान मैंने महसूस किया है कि यार मोटो जो है ना थोड़ा सा यहाँ पे आपको थोड़ा से ज्यादा फ्रेम ड्रॉप देता है। अभी कांस्टेंट यहाँ पे ये रख नहीं पा रहा है एफपीएस को, वहां पे iQOO थोड़ा सा बेटर आपको कांस्टेंट एफपीएस देता है 60 एफपीएस पे अगर आप खेलते हो, वो चीज मैंने नोटिस करी है। मे बी अभी थोड़ा नया प्रोसेसर है तो थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है इसको, जिससे और गेमिंग बेटर हो जाए, लेकिन फिलहाल के लिए गेमिंग में मुझे आईक्यू थोड़ा सा बेटर लगा है। और एक चीज और मैं यहाँ पे यार आपको बिल्कुल बता सकता हूँ कि मोटो यहाँ पे थोड़ा सा हीट होता है। अब इसके पतले डिजाइन के कारणवश ना जो हीट है बहुत जल्दी आपको महसूस होने लगती है, चाहे मैं फ्रंट में बात करूं या बैक में बात करूं। और ये हीट भी मैंने हो देखा है ना कि हो जाता है 41 42 तक बहुत ही ईजिली अभी तक ये चला गया है। वहीं पे आईक्यू उसके मुकाबले यार 40 के ऊपर अभी तक मैंने नहीं देखा जाते हो इसको, और इसमें हीट भी कम महसूस होती है गेमिंग के टाइम पे, वो एक डिफरेंस आपको यहाँ पे जरूर से देखने को मिलेगा। बाकी डे टू डे में तो आपको यार दोनों ही अच्छे मिलेंगे, गेमिंग में भी मुझे थोड़ा सा आईक्यू यहाँ पे बेटर लगा है। उसके अलावा अगर बात रही यूआई की, तो मतलब बात करने की जरूरत है यहाँ पे मोटो में आपको क्लीन यूआई देखने को मिलती है, बहुत ही अच्छा वाला एक्सपीरियंस ऑप्टिमाइजेशन के साथ देखने को मिलेगा। दो इयर्स की यहाँ पे आपको एंड्रॉइड अपडेट्स भी यहाँ पे अश्योर्ड देखने को मिलेगी। उसी के अलावा क्लीन बिल्कुल देखने को मिलती है, कोई भी ब्लोटवेयर आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलेगा। एंड्रॉइड 12 के फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं, डायनेमिक यूआई का सपोर्ट देखने को मिलता है। आईक्यू में यहाँ पे यार <laughs> इसके मुकाबले मुझे मतलब बहुत ही सही लगी मोटो की यूआई, लेकिन आईक्यू की भी यूआई आपको ऑप्टिमाइज देखने को मिलेगी, फीचर्स वगैरह इसके अंदर काफी सारे आपको देखने को मिल जाएंगे, अच्छे से वर्क करती है। लेकिन इसके अंदर ब्लोटवेयर वगैरह थोड़े से आपको मिलते हैं, तो वहां पे वो एक चीज आपको देखनी पड़ेगी। हालांकि अनइंस्टॉल आप जरूर से सभी ब्लोटवेयर को कर सकते हो, और दोनों में ही गूगल वाली कॉल रिकॉर्डिंग देखने को मिलती है। मतलब अगर आपको क्लीन वाला एक्सपीरियंस चाहिए तो मोटो आपको काफी अच्छे से देगा यूआई ऑप्टिमाइजेशन के साथ। आपको थोड़े फीचर्स वगैरह चाहिए तो वो आपको यहाँ पे आईक्यू निकाल के देगा। इन दी एंड अगर मैं बात करूं कैमरास की, उससे पहले बैटरी की बात कर लेते हैं, जिसमें आपको यार यहाँ पे मोटो में देखने को मिलती है 4000 mAh की बैटरी। इसको पतला और हल्का बनाने के लिए करी गई है। और इसका बैटरी बैकअप अगर मैं बात करूं, अगर आप कोई गेमिंग वगैरह नहीं करते हो, साढ़े पांच से छह घंटे तक आप इसको खींच सकते हो बहुत ही आराम से। लेकिन अगर आप गेमिंग कर लोगे तो बैटरी बैकअप फाइव आवर्स के अराउंड ही आपको देखने के लिए मिलेगा। वहीं पर अगर मैं आईक्यू की बात करूं, इसके अंदर 4700 mAh की बैटरी मिल जाती है और 90 हर्ट्ज के साथ ना इसका बैटरी कॉम्बिनेशन थोड़ा सा बेटर मुझे यहाँ पे लगा है। सेवन आवर प्लस का आपको बैटरी बैकअप बहुत ही आराम से इसके अंदर देखने को मिल जाएगा गेमिंग वगैरह के साथ भी, तो वो चीज में बैटरी बैकअप में आपको आईक्यू थोड़ा सा बेटर मिलता है। हालांकि बात रही चार्जिंग की, तो मोटो आपको देता है 33 वॉट की चार्जिंग, जो कि अराउंड 58 मिनट में फुल चार्ज मेरे फोन को इसने कर दिया था। वहीं आईक्यू आपको देता है 66 वॉट की चार्जिंग, जो कि 52 मिनट के अराउंड फुल चार्ज कर देता है। तो बैटरी एंड चार्जिंग में I think iQOO थोड़ा सा आपको यहाँ पे बेटर मिलेगा। बाकी बात आ जाती है कैमरास की। अब देखो मोटो में आपको नंबर्स बहुत ही बड़े बड़े दिए हैं, जैसे 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है ओआईएस के साथ, 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, उसी को आप एज अ मैक्रो यूज कर सकते हो। 32 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera है। आईक्यू में आपको यार चौसठ मेगापिक्सल का मेन सेंसर है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड आपको मिल जाएगा, 2 मेगापिक्सल का एक मिल जाएगा एंड 16 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera मिल जाएगा। सबसे पहले तो देखो यार फीचर्स वगैरह दोनों में ही काफी सारे आपको मिल जाते हैं, बहुत ही आराम से बहुत ही सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। जो भी आपको चीज चाहिए, नाइट मोड, एआई मोड, बहुत सारी चीज मिलेगी। एक चीज आपको ये अच्छी है कि ये मोटो के अंदर आप 4K 30 FPS में फ्रंट के साथ साथ बैक में भी रिकॉर्ड कर सकते हो, दोनों में ही वीडियो रिकॉर्डिंग में 4K 30 FPS iQOO में सिर्फ आप बैक से कर पाओगे, फ्रंट से आप नहीं कर पाओगे। और OIS मोटो में थोड़ा सा आपको अच्छा यहाँ पे स्टेबलाइजेशन के साथ मिलेगा। लेकिन अगर मैं बैक से मेन Camera सेंसर की बात करूं, एक चीज है ना कि मोटो को अभी Camera ट्यूनिंग में वर्क करने की काफी जरूरत है। अगर मैं आपको side by side outdoor lighting में अगर फोटोज वगैरह दिखाऊं तो वहां पे यार दोनों ही अच्छी तरीके से परफॉर्म करते हैं, डिटेल्स वगैरह भी दोनों में काफी अच्छी आ जाती है। और मोटो में अच्छी चीज ये है ना कि अगर आप इसको अच्छी लाइटिंग देते हो तो फोटोज वगैरह बहुत ही अच्छी आपको आई प्लीजिंग लगेगी। लेकिन अगर जहां पे आप हार्श कंडीशन ले आते हो, जैसे बैकग्राउंड में एकदम हार्श लाइटिंग है, थोड़ी सी लो लाइटिंग ले आते हो, वहां पे ह्यूमन सब्जेक्ट को ले आते हो, फिर कभी आप ले आते हो बैकग्राउंड में सन को ले आते हो, ह्यूमन सब्जेक्ट को ले आते हो, तो वहां पे Camera यहाँ पे हैंडल नहीं कर पाता है उस चीज को। उसके मामले में यार वहां पे iQOO थोड़ा सा ज्यादा बेटर अच्छी तरीके से वर्क करता है, जहां पे फेस को रिटेन करके रखता है, बैकग्राउंड को भी रिटेन करके रखता है एंड डिटेल्स भी वहां पे निकाल के रखता है। मोटो को मैं आपको एक चीज इतना बता सकता हूं कि अगर आप इसको लाइटिंग अच्छी दे दो, फोटोज आपको अच्छी निकाल के दे देगा। लाइटिंग कंडीशन आपको थोड़ी सी चैलेंजिंग वाली है, जहां पे यार Camera ट्यूनिंग, Camera सॉफ्टवेयर की काफी ज्यादा जरूरत पड़ती है, वहां पे मोटो यार अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर पाता है। वहां पे यार iQOO आपको थोड़ा सा अच्छा वर्क करते हुए मिलेगा। एक चीज ये मैं कह सकता हूं कि अगर आपको कंसिस्टेंसी चाहिए ना इमेजेस में, चाहे लो लाइट हो आउटडोर लाइट हो, तो वहां पे आपको यार iQOO बेटर परफॉर्म करता हुआ मिलेगा। बस अगर आप कैजुअल फोटोग्राफी करते हो तो I think आपके लिए मोटो भी काम चला देगा। और अल्ट्रा वाइड तो ऑफकोर्स या 50 मेगापिक्सल का मोटो का एक नंबर आपको देखने को मिलता है। वहां पे तो मुझे मेन सेंसर से भी बेटर मोटो का यहाँ पे सेंसर लगा है, डिटेल्स वगैरह भी अच्छी आ जाती है, कलर ट्यूनिंग भी आपको अच्छी मिलेगी। iQOO 8 मेगापिक्सल के सामने उसमें कहीं कोई टिक पाएगा। बाकी अगर बात कर लूं मेन सेल्फी Camera की, तो यहाँ पे मुझे लगता है कि यार जरूर से मोटो की काफी ज्यादा जरूरत है यहाँ पे वर्क करने की। डिटेल्स वगैरह iQOO में काफी बेटर निकलती है, फेस रिटेंशन आपको काफी अच्छा मिलेगा, उसी के साथ साथ कलर ट्यूनिंग भी यहाँ पे बेटर रहती है। मोटो के अंदर थोड़ी सी रेडिश ट्यून में आपको फोटो निकाल के देता है, डिटेल्स वगैरह इतनी खास नहीं निकाल पाता है, तो वहां पे मोटो को यार सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट में वर्क करने की जरूरत है। बत्तीस मेगापिक्सल लगता नहीं है, सोलह मेगापिक्सल के सामने बिल्कुल टिक नहीं पाता है। अगर मैं सेल्फी Camera की बात करूं, वहां पे यार iQOO काफी बेटर आपको परफॉर्म करता हुआ देखने को मिलेगा। एक चीज बस मैं इतना कहूंगा कि 6000 का डिफरेंस है, तो अगर 6000 में हटा दूं ना तो देखो iQOO तो बहुत ही वर्थ it 20,000 में मुझे फिलहाल लग रहा है। लेकिन अगर आपका बजट 26,000 के पास है, आपको क्लीन और स्टॉक एंड्रॉइड वाला एक्सपीरियंस चाहिए अच्छी Display के साथ, लेकिन आपके Camera प्रायोरिटी में इतना नहीं है, तो वो आपको मोटो यहाँ पे देखने को मिलेगा। क्योंकि मोटो का अगर मैं Camera रखूंगा ना तो सबसे एंड में रखूंगा, बाकी सारी चीजें तो अब मुझे यार मोटो में काफी सही लगे। बाकी आपको जो डिसाइड करना है आप उस हिसाब से कर सकते हो। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा नई वीडियो में। Till then take care, bye bye, see you next video.